ज़िंदगी में ना हारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। काफ़ी लोग बोलेंगे यार नारायण बिना मतलब कि हारने का तो कोई सेंस बनता ही नहीं है। हारना इन द सेंस ऐसी हार जिसमें हम हार के भी ना उस हार को एंजॉय कर पाएँ, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि ऐसी हार जिसमें हम हारने के बाद उस चीज़ को एंजॉय करते हैं, तो हमारा जो माइंड होता है ना वो एक्सेप्टेंस की तरफ चलता है। और जब वो एक्सेप्टेंस की तरफ चलता है ना, तब हमारी जो एनालिटिकल जो थिंकिंग होती है वो बढ़ जाती है। हम सोचते हैं कि हम क्यों हारे, वो कौन से फैक्ट्स रहे हैं, वो कौन सी सिचुएशन रही है जिसके कारण ये मैं हार पाया हूँ। वो सारी चीज़ें हम खुद के लिए सोच पाते हैं। अगर हम ऐसी हार में हारते हैं ना कि लाइक अगर मैं हार गया हूँ और मुझे बहुत बुरा लग रहा है उसके बारे में सोच-सोच के, सोच-सोच के, एक मैं वो थिंकिंग लूप के अंदर फंस गया हूँ, तो हम एनालिटिकल थिंकिंग नहीं यूज़ करते, हम इमोशनल थिंकिंग यूज़ करते हैं। और जब इस टाइप की इमोशनल थिंकिंग यूज़ होती है, तब हम बहुत सारे बैड डिसीजंस लेते हैं। और जब हम एनालिटिकल थिंकिंग यूज़ करते हैं, तब हमें लॉजिक्स एंड फैक्ट्स मिलते हैं। कमाल की बात यह है, ह्यूमन माइंड इतना स्मार्ट अभी तक तो मैंने नहीं देखा और ना ही हुआ है और ना ही ये कभी होगा कि on that instant of time वो अपनी हार को एंजॉय कर पाए और उस हार को एक्सेप्ट करके ये बोले कि यार जो हुआ सब ठीक हुआ। ये वाली जो पावर है अभी तक मैं साधु संतों में, संतु वाले जो लोग हैं उनमें ही देख पाया हूँ। ऐसी हार जो मेरे साथ हुई, वैसे तो मेरे पास बहुत सारे फेलियर्स हैं, वो मैं अपनी जो स्टोरीज हैं इन वीडियोस के थ्रू किसी ना किसी तरीके से मैं बताता रहता हूँ। पर जो कुछ कॉमन जो मेरे फेलियर्स लाइफ के रहे हैं वो, जैसे मैं हमेशा से एक मार्कोस बनना चाहता था, मैं मार्कोस नहीं बन पाया। मेरे लिए एक बहुत बड़ा फेलियर है। मैं बचपन से मेरा ड्रीम था कि मैं मार्कोस बनूं, वेपन इंडस्ट्री की चीज़ें सीखूं। मैंने डायरी में 2012 तक में ये चीज़ें लिख रखी थी। मेरे लिए एक फेलियर था, हो सकता है मैं उस चीज़ के लिए कैपेबल नहीं था। उस टाइम पे मुझे बहुत बुरा लगता था, रोना आ जाता था कि यार ये मेरा सपना है, ये पूरा नहीं हो पाया, मैंने इतनी मेहनत कर दी, फिजिकल फिटनेस पे काम किया, लॉजिकल थिंकिंग पे काम किया, उसके अलावा जो एग्जाम्स होते हैं उस पे काम किया। अब government job was not the fact मेरे लिए कि मुझे गवर्नमेंट जॉब करनी है, बट मेरे लिए मार्कोस बनना एक अलग ही लेवल का एक एटीट्यूड और ईगो था जो मुझे करना था। Anyhow that was a failure of my life. और क्या-क्या चीज़ें हैं वो तो मैं ऑब्वियसली इस वीडियो में नहीं क्लियर कर पाऊंगा, बट इसके अलावा जो मेरा सेकंड फेलियर हुआ कि जब मैं मार्कोस नहीं बन पाया, I started trying to become a software engineer, क्योंकि मुझे फैमिली सपोर्ट भी देनी थी।
तो मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर की ट्रेनिंग लेने के बाद कैपजेमिनी में जब एंटर हुआ तो मेरा फर्स्ट रोल बिजनेस एनालिस्ट का शुरू हुआ। सेकंड फेलियर मैं इसको बोल सकता हूँ कि ट्रेनिंग मेरी सॉफ्टवेयर इंजीनियर की हुई, एक्सपीरियंस मेरा सॉफ्टवेयर इंजीनियर का हुआ और सब कुछ एक अच्छा इंजीनियर होने के बावजूद मैं एक बिजनेस मैनेज कर रहा था। मेरे लिए तो वो एक एग्जैक्टली बहुत बड़ा फेलियर था मेरी लाइफ का। जब ये मेरे साथ इंसिडेंट हुआ था, आई वाज इन मुंबई, मुझे तो बहुत बुरा लग रहा था कि यार नारायण तू ट्रेन किसी और चीज़ के लिए हुआ है, चीज़ें किसी और के लिए तू कर रखा था तूने, तेरे सपने कुछ और चलते हैं, तू करता कुछ और है और फेलियर्स आके सिचुएशन ही कुछ और चेंज हो जाती है। इस चीज़ को समझना उस टाइम पे मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। इंसान का दिमाग इतना स्मार्ट है ही नहीं। ये जो कृष्णा है ना, ये जो सुप्रीम सोल है, उसकी जो विजन है ना, इंसान के विजन से टेन टाइम्स फास्टर और स्मार्टर है। आज अगर मैं कनेक्टिंग द डॉट्स, वो स्टीव जॉब्स की जो वो कनेक्टिंग द डॉट्स वाली थ्योरी यूज करता हूँ ना, तो मुझे कृष्णा के वो सारे डिसीजन जो मेरे बिहाफ पे कृष्णा ने लिए, मुझे गाइड किया गया, मुझे उन सुप्रीम पावर्स की तरफ से हर चीज़ बताई गई, तो मुझे वो फेलियर है ना, उनके सारे जो रीजंस हैं वो मिल जाते हैं कि मैं क्यों फेल हुआ। जस्ट अगर मुझे वो फेलियर नहीं मिलते तो मैं आज एक बिजनेस ओनर नहीं होता। अगर मैं बिजनेस एनालिस्ट नहीं बन पाता तो बिजनेस चला चलता कैसे है वो मैं वही सीख ही नहीं पाता। सॉफ्टवेयर इंजीनियर तो भगवान ने ऑलरेडी मुझे बना दिया था ना। भगवान ने कहा कि यार नारायण सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही क्यों बनना, बिजनेस भी सीख। पर उस टाइम पे उस फेलियर को एक्सेप्ट करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। आज उस फेलियर को मैं रियली एक्सेप्ट करता हूँ क्योंकि उसके बदले जो मुझे अचीवमेंट्स मिली हैं वो कहीं ना कहीं मेरी सोच से बहुत ज़्यादा है। कहते हैं ना भगवान आपसे एक चीज़ अगर छीनता है ना तो उसके पास आपके पास उससे बढ़िया चीज़ होती है, सच में होती है, बस हम उस चीज़ को समझ नहीं पाते। ये इंट्रोस्पेक्शन करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर हम इस चीज़ों को नहीं समझ पाएंगे ना, हम उस सुप्रीम पावर को कभी भी ग्रेटिट्यूड नहीं दे पाएंगे। कैसे हम थैंक यू बोल पाएंगे कि मुझे उस टाइम पे फेल करवाया, मेरे साथ बुरा किया और आज का वो अच्छा दिन दिखाने के लिए, है ना। Just think about this question. अगर आप भी कभी अपनी लाइफ में फेल हुए हो तो क्या आपने हंसते हंसते उस सिचुएशन को एक्सेप्ट किया है कि यार अभी फेल हो गए हैं, कृष्णा ने या वो जो सुप्रीम पावर है उसने कुछ अच्छा ही सोचा होगा, आज नहीं तो कल अच्छा हो जाएगा। और जब कभी आपके साथ अच्छा हुआ है, क्या आपने वो कनेक्टिंग द डॉट्स वाली थ्योरी यूज की है कि इसके सक्सेस के पीछे ये फेलियर्स अटैच थे, ये स्टोरी बनी थी जो शायद हमारे कंट्रोल में नहीं थी, एक अननोन फैक्टर के कारण वो स्टोरी और एक फेलियर में कन्वर्ट हो गई, and just because of that failure हम उस पोजीशन पे होते हैं। पर इंसान की आदत है ना, जब इंसान को सक्सेस मिल जाती है तो क्रेडिट खुद ले लेता है, ये मैंने कर दिया। फेल जब होता है तो इंसान किस्मत पे दोष डाल देता है।
तो ऐसा क्यों? किस्मत भगवान लिखता है। इनडायरेक्टली तो ये वो वाली बात हो गई कि आज मैं फेल हो गया, कृष्णा ने फेल करवा दिया, राइट? मार्कोस नहीं बन पाया, कृष्णा ने फेल करवाया। सॉफ्टवेयर इंजीनियर नहीं बन पाया था, कृष्णा ने फेल करवा दिया। आज मैं वेकअप कोडर्स का फाउंडर हूँ, मैं दो बुक्स का ऑथर हूँ, तो ये मैंने कर दिया। कितनी सेल्फिशनेस है ना, नहीं है क्या? आज वो फेलियर के कारण ही तो आज का दिन मैं देख पा रहा हूँ। मैंने ऐसा कर क्या दिया? ये हमें सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यही वो फैक्टर होते हैं जो हमारी ईगो को निकालते हैं, हमारे एटीट्यूड को हमारे अंदर से निकाल देते हैं, हमें एक ओपन विजन देते हैं। हमारे जो ये दिमाग के जो खांचे हैं ना, इसमें हमारी मैं मैं वाली जो ईगो भर जाती है और हमारा सोचने का दायरा ख़त्म कर देती है। एक बार कृष्णा को बोल के तो देखो, तेरे उन दिए हुए फेलियर्स की वजह से ना आज मैं ये सारी सक्सेस अचीव कर पाया हूँ। फिर देखो कृष्णा आपके दिमाग को कैसे ओपन करते हैं और वो सारी पावर्स आपको देते हैं जो शायद अभी कभी आपने सोची भी ना, सोची भी नहीं है। ये इतना पावरफुल है। ये मेरी बातों से बोलकर समझाया नहीं जा सकता, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना, बिलीव करके एक्सपीरियंस करने वाली हैं। मैंने तो एक्सपीरियंस किया है अपने लाइफ में। उस टाइम के फेलियर्स को मैं हंसते हंसते एक्सेप्ट नहीं कर पाया था, पर आज मैं लिटरली उन सारी चीज़ों को एक्सेप्ट करता हूँ। जो हुआ अच्छा हुआ, मेरे सारे फेलियर्स जो हुए उनकी वजह से आज इस पोजीशन पे मैं हूँ। I am really really grateful for all these failures and all these successes. Thank you so much Krishna for doing that much that much things for me. तो मैंने इस पे एक लाइन लिखी थी, कृष्णा ने मुझे वो सारे छोटे-छोटे फेलियर्स में हराया, जस्ट बिकॉज मैं वो बड़ी एक विन अचीव कर पाऊँ। बट वो जो बड़ी विन थी ना, वो मेरे दिमाग में ही नहीं थी कभी, कभी थी ही नहीं वो मेरे दिमाग में। और आज जब वो बड़ी चीज़ मेरे हाथ में है ना, तो लगता है यार वो छोटी-छोटी चीज़ें तो नहीं भी मिलती तो क्या ही फ़र्क पड़ता। Isn't it interesting? मेरे लिए तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। मैं मैं मतलब समझ नहीं पाता कि ये मैजिकल थिंग्स होती कैसे हैं, कैसे ये चल रहा है, राइट? ये जो कैलकुलेशंस है ना, ये मेरी एक्सेल और मेरी जो वो फोरकास्टिंग बजटिंग से तो बाहर है। सच में कृष्णा की जो पावर्स है या सुप्रीम पावर की जो पावर्स हैं, वो किसी भी एक्सेल, किसी भी मैथमेटिकल कैलकुलेशन से बियॉन्ड चलती है। तभी कृष्णा ने कहा था, कर्म करते जा, फल की चिंता मत कर। एक बार मेरा नाम ले लेना, फिर देखना चीजें एक सेकंड में चेंज कर दूंगा मैं। और ये सच में होती हैं। एक बार विश्वास करके देखो मेरे दोस्त, विश्वास करके देखो, फेलियर्स होंगे उस टाइम पे एक्सेप्टेंस करके जरूर देखना, और जिस दिन आपको वो सक्सेस मिलेगी ना, कंपेयर करके देख लेना कि वो फेलियर का जो रीजन है ना, सुप्रीम पावर्स ने जानबूझ के बनाया था, क्योंकि कोई भी इंसान अपनी वजह से फेल नहीं होना चाहता।
फेल अननोन फैक्टर से ही होते हैं हर इंसान, राइट? तो उसको कंपेयर करके ज़रूर देखना कि ये फेलियर की वजह से मैं यहाँ पर पास हो गया। तो इसीलिए छोटी-छोटी विन्स, छोटी-छोटी जो अगर हमारी जो पार्ट्स हैं उसमें अगर हम फेल होते हैं तो just leave it, ignore it, उसको नोट डाउन करके रखा जाए, याद रखा जाए। और जब हमारे पास बड़ी विन हो उसके लिए हमें ग्रैटिट्यूड हमेशा रखना चाहिए, क्योंकि वो जो हमारे फेलियर्स हैं उसमें हमारा हाथ नहीं होता, उसमें सुप्रीम पावर का हाथ होता है, क्योंकि ज़रूर उसने कुछ अच्छा सोचा होगा। This is all about this video. Thank you so much for watching. I am Narayan Jha. Today is 21st January 2024. I'll meet you in the next video.